ये है दुनिया का बिश्व का सबसे बड़ा मंदी की तो इस पार है नवद्दी और नदी का क्रोस करके उस पार जाएंगे मायापूर तो लॉंच पकरना पड़ेगा अभी Welcome to our channel सुमन सुनन्दा व्लॉग्स तो दोस्तो आज हम लोग आये हैं मायापूर तो मायापूर जाने के लिए तो ये फेरी क्रॉस करना ही पड़ेगा दोस्तो देखिए नाव में चड़ गए देखिए उस पार दिखाई पड़ रहा हो करें यह है गंगा नदी गंगा नदी थोड़ा आगे जाके जलंगी नदी से संगम हो रहा है यह संगम पॉइंट और मायापूर का विश्व का सबसे उचा मंदिर मायापूर में स्कॉन का मंदिर तो है और बहुत सारा मंदिर है बहुत खुल सुन्दर तो फेरी क्रोस करके ही यह जो में रोड है सीधा जा रहा है मायापूर का मंदिर और मायापूर का जो विश्व का सबसे उचा मंदिर है वो तो दिखाई पड़ी रहा है आपको और दो तरफ बहुत सारा दुकान है, आप उहां खरीदारी कर सकते हैं, बहुत कपड़ा का दुकान है, होटल है, खाना पिने का दुकान है, बहुत कुछ दुकान है, तो दोस्तो सीधा जाना पड़ेगा, अगर अब पैदल आ रहे हैं तो टोटो भी मिल जाएगा, और बाइ दुकान कपड़ा का देखिए बैग का भी दुकान है चप्पल का दुकान है आपको जो जरूरी चीज है यहां मिल जाए मायपूर में आपको दोपर का हो चाहे रात का हो भोग प्रसाद मिल जाएगा कूपन खरीदना परेगा देखिए यहां है नमा हट्ट भवन और बहुत सारा भवन है कीता भवन हर जगा तो कूपन मिलेगा ही अगर यह सुलब किचिन में आपको चार बज़े तक मिलेगा भोग प्रसाद और भूग लग गया है तो आए है चार बज़े तक खुला रहता है चालीस रुपिया में देखिए दोस्तों यह है सिल प्रभूपाद जी का मंदिर देखिए कितना सांदर बगल में है बिश्वा का सबसे बड़ा मंदिर देखिए कितना सुंदर मायापूर का दृष्ष इतना सुंदर देखिए बगल में बहुत सारा दुकान है तुलसी माला पूजा का समगरी आपको मिल जाएगा दोस्तों देखिए तुलसी माला बहुत सारा राधिक अड्रेस देखिए और बगल में है मंदिर देखिए बहुत ब्रिदेशी भक्त यहां आते हैं जैश्री कृष्णा मायापूर को दृतियो बिंदवन भी कहते हैं सेकेंड बिंदवन बहुत सुंदर भाईव सैहियां ब्रिद्नाबन जैसाई अखंड कितन देखिए अखंड कितन होता है मतलब हमेशा कृतन होता है अखंड 비방ले मतली का ठाते हैं से तो कृतियो बहुतियो वे नान के लिख वेहां मेंदंद कितन डर्क बेला खंड महां यहां एव को लिख ऑएक हैं पक्ते हैंन आते हैं एते हैं दोस्तो यह जो red color का देख रहे यही main मंदीर है अभी और complete होने के बाद उसमें main मंदीर हो जाएगा जो blue color का देख रहे हैं उसमें shift हो जाएगा मंदीर आभी तक opening नहीं हुआ है काम चल रहा है दोस्तों बहुत जल्दी opening होने वाला है जूता चपल रखने के लिए को चार्ज देना नहीं पड़ेगा कि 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 दूर्ण कोरा कर दो हमें आजा जायेगा गी मिलेगा और बहुत सारा चीज मिलेगा पुजा का समगरी भी मिल जाएगा धूप दोस्तो अगर आप इहां रात को रुपना चाते हैं तो बहुत सारा भवन है बहुत अच्छा व्यवस्ता है कोई भी गेस्ट हाउस में आप रह सकते हैं उसके लिए चार्ज